30 डेज और 2.5 मिलियन का रेवेन्यू, ये आप देख सकते हो। ये मैंने अभी केवल जनवरी का फिल्टर लगाया है और जनवरी के फिल्टर लगाने के बाद 30 दिन का मैंने फिल्टर लगाया है और यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने इस स्टोर पर 2.5 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया है। कौन सी product Strategy मैंने इसमें यूज़ की है, क्योंकि ये मेरा एक नया स्टोर था जिसमें मैं नए तरीके की product research Strategy use की थी, ब्लूप्रिंट उसका बनाया था, एक नई टेक्निक से मैंने product research की थी और वो सक्सेसफुल रही और उसका रिजल्ट आपके सामने है। केवल 30 दिनों में मैंने इस स्टोर पे 2.5 मतलब 25 लाख रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया है। तो वो क्या product Strategy है, कैसे product research करनी है, कैसे विनिंग प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है, वो सारी स्ट्रेटजी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो देर किस बात की है, जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें मैंने इसमें आपसे शेयर की हैं। मैंने अपना एक्सपीरियंस का निचोड़ इस वीडियो में डाला है कि कैसे मैं product research करता हूं जो कि इतनी सेल जनरेट करते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपसे Facebook मार्केटिंग नहीं आती है, Facebook कैंपेन रन करना नहीं आते, तो आपके लिए ही मैंने ये Facebook ad mastery का कोर्स अपना बना दिया है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, जाओ एनरोल कर लो और अच्छे से अपने बिजनेस को रन करो। देखो, ecommerce business या dropshipping का बिजनेस करने के लिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, product research मतलब क्या हमें बेचना है और कैसे बेचना है, मतलब मार्केटिंग। तो Facebook मार्केटिंग का मैंने ये कोर्स बना दिया है आपके लिए, जिसमें बिल्कुल बेसिक्स है। अगर आपसे इंटरनेट चलाना भी नहीं आता तब भी आप इस कोर्स को करके प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। तो बिल्कुल भी वरी मत हो आपको कैसे प्रोडक्ट सेल करने हैं। ये कोर्स आपके लिए मैंने डिज़ाइन किया है और ecommerce dropshipping के लिए इसको मैंने स्पेशली डिज़ाइन किया है ताकि आप इन वीडियोस को देख के, ट्यूटोरियल्स को देख के अपने कैंपेन बना सको, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर सकते हो उन कैंपेन को और एक अच्छी सेल जनरेट कर सकते हो। आपने देखा हो मेरे इंस्टाग्राम वगैरह पे मैं अपने स्टोरी शेयर करता रहता हूँ, जहाँ मेरे students Facebook ad mastery course के स्टूडेंट बहुत अच्छा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और उनके रिजल्ट्स मैं शेयर करता हूँ आपके मोटिवेशन के लिए। तो जाइए जल्दी से एनरोल कर लीजिए इस कोर्स में और इस नॉलेज का फ़ायदा उठाइए। तो चलिए चलते हैं और जान लेते हैं कैसे हमें product research करनी है जिससे हम घर बैठ के लाखों रुपए का रेवेन्यू जनरेट करें और एक अच्छा प्रॉफिट अर्न करें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं प्रोडक्ट है क्या, what is product. ठीक है, प्रोडक्ट एक्चुअल में होता क्या है। तो इसकी अगर मैं सिंपल सीधी वन लाइनर डेफिनेशन आपको बताऊं तो है सेटिस्फाई the desire. ठीक है, यहाँ हम इसको यह भी कह सकते हैं कि fulfil the fulfil the need of consumer.
तो फुलफिल द नीड और या फिर सेटिस्फाइंग द डिज़ायर, ठीक है। अब हम प्रोडक्ट में क्या चीज़ें देखते हैं। सबसे पहले हमारे प्रोडक्ट में क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए, तो हम तीन चीज़ें देखते हैं बेसिकली, वन टू थ्री। क्या प्रॉफिटेबल हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो और वाव फैक्टर हो, ठीक है। तो ये तीन चीज़ हम बेसिक प्रोडक्ट में देखते हैं, इसके इंटरनल फैक्टर हैं ये, ठीक है, इंटरनल फैक्टर। ये तीन चीज़ें प्रोडक्ट में होना ज़रूरी है। अगर मैं इनकी बात करूं तो प्रॉफिटेबल तो कांस्टेंट है, ये तो होना ही होना है हर प्रोडक्ट में, इसके बिना हम प्रोडक्ट सेल नहीं करेंगे। प्रॉब्लम सॉल्विंग हो या वाव फैक्टर हो, इन दोनों में से अगर एक भी है तो चलेगा, बट ये जो प्रॉफिटेबिलिटी है ना, ये कांस्टेंट है, ये तो चाहिए ही चाहिए। अगर प्रॉफिटेबल है और प्रॉब्लम सॉल्विंग है तो वेल एंड गुड है, प्रॉफिटेबल है और वाव फैक्टर है तब बहुत अच्छी बात है, उसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, आप अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर अर्न कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें तो चाहिए ही चाहिए होती हैं हमें किसी भी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए। तो दोस्तों ये तो था प्रोडक्ट क्या है। अब बात करते हैं प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें प्रोडक्ट, जब हम product research करते हैं तो हमें देखना होता है कि प्रोडक्ट अपनी कौन सी स्टेज में है। तो उसके लिए हमें क्या है, प्रोडक्ट का ये फेज़ देखना होगा। अब इसमें डिफरेंट डिफरेंट फेसेस हैं। ये ये है इंट्रो इंट्रोडक्शन फेज, ये है ग्रोथ, ये है सैचुरेशन या टॉप पीक भी बोल सकते हो आप इसको, और ये है डिक्लाइन, ये नीचे की तरफ आ रहा है। तो प्रोडक्ट एक ही बार लाइफ में अपने इंट्रोडक्शन फेज में आता है जब वो इंट्रोड्यूस होता है, फिर वो ग्रोथ होती है उसकी, फिर वो सैचुरेट होता है और डिक्लाइन होना स्टार्ट होता है। यहीं से फिर साइकिल दोबारा से स्टार्ट होती है, फिर ग्रोथ होती है, फिर सैचुरेशन पे जाता है, फिर डिक्लाइन हो जाता है। तो ये लाइफ जो साइकिल है ना ये प्रोडक्ट की, ये चलती रहती है। अब आपको ये देखना है कि जो आपने product research की है वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट आप किस स्टेज में है, इस स्टेज में है, इसमें है या इसमें है। अगर इसमें है तो हमारे लिए वो चीज़ अच्छी नहीं है क्योंकि वो जल्दी ही डिक्लाइन हो जाएगा। और अगर ग्रोथ सेक्टर में है तो सबसे बेस्ट प्रोडक्ट यहाँ माना जाता है। अगर इंट्रोडक्शन फेज में है तो इट्स मीन वहाँ पर हाई रिस्क है। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं कि हमारा प्रोडक्ट किस स्टेज में है। और अगर सैचुरेशन लेवल पे है तो यहाँ पर लो प्रॉफिट होगा और डिमांड बहुत ज़्यादा हाई होगी। और अगर ग्रोथ है तो प्रॉफिट हाई होगा, demand increase day by day increase होती होगी। और डिक्लाइन में है तो प्रॉफिट लो होगा और demand day by day decrease होती होगी। तो ये सारी चीज़ें हमें देखना पड़ती हैं जब हम product research करते हैं। तो दोस्तों product research के ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ और उसमें पूरा प्रोसेस बताया मैंने आपको कैसे डिमांडिंग प्रोडक्ट आपको फाइंड आउट करना है। उसके लिए आपको जाना है मेरी पिछली वीडियोस में जहाँ मैंने अमेजॉन मूवर्स एंड शेकर से बताया आपको कैसे product research करनी है। अब मैं कुछ यूनिक तरीका बता रहा हूँ उन प्रोडक्ट को फाइंड आउट करने का, उन प्रोडक्ट को बाय करने का, क्योंकि ecommerce का ये चैलेंज है, ecommerce की हम सीरीज़ लेकर आए तो इसमें हमें प्रोडक्ट घर पे लेके आने हैं, तो कैसे हमें अच्छे और सस्ते प्रोडक्ट घर पे लेके आने हैं, कैसे हम उनको बाय करेंगे, कहाँ से हम उनको बाय करेंगे, तो इस वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे। तो आप देख सकते हो आपके सामने मैंने ओपन किया है यूट्यूब।
तो इसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे हम product research करें, क्या प्रोसेस है, बहुत ईजी है, आप एक बार देखोगे समझ में आ जाएगा, कोई डिफिकल्ट नहीं है यहाँ पर। और बहुत अच्छा प्रोसेस है जिसमें आपको बहुत अच्छे अच्छे सप्लायर मिल जाते हैं। मेन चीज़ हमें उनके प्रोडक्ट देखने को मिल जाते हैं और हमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं यूट्यूब पे। तो यहाँ पर आपको अपने निश के अकॉर्डिंग ही प्रोडक्ट सर्च करनी है और वो कैसे होगी तो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपका निश स्टोर है इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड तो सिंपली आपको यूट्यूब में डालना है cheap electronic market in Delhi. अगर आप दिल्ली में रहते हो तो दिल्ली की आपको ये लोकेशन दिखा देगा। बहुत सारी ऐसी वीडियोस आ जाएंगी जो आपको इस तरीके के प्रोडक्ट दिखाएंगी, पूरा एक उनके रेट के साथ में, उनके एड्रेस, कहाँ वो सप्लायर है, कैसे आपको प्रोडक्ट मिलेगा, और वहाँ से आप देख सकते हो कि उनके प्रोडक्ट कैसे हैं, क्या उनका प्राइस है। आपको यहाँ पर कुछ टेक्निक यूज़ करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये सिंपल आपको दिखता होगा यहाँ पर फिल्टर, तो फिल्टर में आप जाके दिस मंथ या दिस ईयर कर लेना, उससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिल जाएंगी जिस पे आप देख सकते हो। क्योंकि हो सकता है पुरानी वीडियो वो ट्रेंडिंग में पहले से काफ़ी चलती हो और जब आप उससे बात करो, उससे प्रोडक्ट ख़रीदो तो वो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका हो। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों, हमें लेटेस्ट वीडियो फाइंड आउट करनी है अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड, अपने निश से रिलेटेड, ताकि हमें वो देखने को मिल जाए और एक्चुअल में वो स्टॉक भी अवेलेबल हो। तो एक वीडियो यहाँ पर सामने आई है, मैं वीडियो प्ले करके नहीं दिखाऊंगा बिकॉज यहाँ पर कॉपीराइट इशू आ सकता है। तो आपको करना क्या है, सिंपली जाना है, इनकी वीडियो ओपन करनी है। टाइम के जैसे आप देख सकते हो एक हफ्ते पुरानी ये वीडियो है, electronic warehouse in Delhi unique gadgets. तो आपको देखना है चीप प्राइस पे आपको किस कितने कितने प्राइस पे कौन से प्रोडक्ट मिल रहे हैं और वो प्रोडक्ट इनके पास अवेलेबल है। नॉर्मली उनकी वीडियोज़ भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी, उसकी आप टेस्टिंग कर लो, फिर इनसे बात कर लो इन सप्लायर से, तो ये आपको कैश ऑन डिलीवरी पे आपको प्रोडक्ट घर भी पहुंचा देते हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको सप्लायर मिल जाएंगे, उनके प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे, उनकी प्राइस रेंज मिल जाएगी, आपको सारी चीज़ें यूट्यूब पे मिल जाएंगी। और ट्रस्ट मी गाइस, मैं भी जो है ना यूट्यूब से ही सर्च करता हूँ आजकल कि मुझे पर्टिकुलर किस सप्लायर से बात करनी है। अगर वो उसकी यूट्यूब पे वीडियो मुझे मिल जाती है तो मैं उसका विज़िट भी कर लेता हूँ कभी-कभी, और कोशिश ये करता हूँ कि उससे फ़ोन पे बात करूँ, उसके प्रोडक्ट उसी कैटलॉग में मंगा लूँ और उसके प्रोडक्ट देख के, क्वालिटी देख के फिर उसको मैं ऑर्डर कर दूँ। तो ये बहुत अच्छा वे है product research का, प्रोडक्ट को चेक करने का, प्रोडक्ट को बाय करने का और सारी चीज़ें देखने का। क्योंकि हम इंडिया मार्ट पे जब product research करते हैं तो वहाँ पर हमें क्या है, प्रोडक्ट एक्चुअल में देखने को नहीं मिल पाते, क्योंकि हमारा माइंड ये कहता है ना ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए किसी भी डील में जब हम ट्रस्ट बिल्ड करना चाहते हैं तो प्रोडक्ट या तो हम खुद जाके चेक करें, या अगर हमें वीडियो में देखते होते हैं कि हाँ पर्टिकुलर शॉप है इसकी, पर्टिकुलर जगह पे ये है और ये ये प्रोडक्ट इसके हैं, तब हम उसको अच्छे से देख सकते हैं। तो आप देख सकते हो जब मैंने ये कीवर्ड डाला cheap electronic market in Delhi, तो रिसेंट वीडियो मैंने वन मंथ का फिल्टर लगाया और यहाँ पर मल्टीपल आपको वीडियोस यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। अब आप यहाँ से product research कर सकते हो, जो भी आपका निश होगा उससे रिलेटेड आप कीवर्ड सर्च करो और घर बैठ के यहाँ से आप प्रोडक्ट मंगा सकते हो। जैसे इनकी ज़्यादातर टैगी लाइन यही होती है, घर बैठ के चीप प्रोडक्ट मंगाएं। आप इनको एक बार देखो, वेरीफाई करो, दूसरे सेलर को देखो, मल्टीपल Website देखो, मल्टीपल वीडियोस देखो इनकी, इनसे कैटलॉग मंगाओ, अच्छे से डील करो, क्योंकि बहुत सस्ते रेट में यहाँ पर आपको प्रोडक्ट मिल जाएंगे। और जब आप ecom करते हो तो प्रोडक्ट आपके पास होना ज़रूरी है।
तब आपको क्या करना है, यहाँ से ऑल ओवर इंडिया आप यहाँ से प्रोडक्ट मंगा सकते हो, कोई इशू नहीं है, आप किसी भी लोकेशन पे हो, कहीं पर भी हो, आपको प्रोडक्ट यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। बहुत कम कॉस्ट में मिल जाएंगे और बहुत अच्छे आपको यहाँ पर प्रोडक्ट मिल जाएंगे। बट आपको डील करनी है, अगेन मैं आपसे बात करूँगा कि डील आपको करनी है, कैसे आप डील करोगे, किसी भी सप्लायर से कैसे बात करोगे, तो वो आपको करना है कि आपकी डीलिंग होती है। क्योंकि देखो जितना बिजनेस आप दोगे, जितनी लार्ज नंबर पे आप किसी भी प्रोडक्ट को बाय करोगे, उतनी अच्छी डील मिलेगी। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको वो कैसी डील दे रहा है, आपकी कैसे उससे बात हुई है। प्रोडक्ट जितने भी आपको ecom में अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे मिलेंगे वो आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। और दिल्ली में, मुंबई में, बड़े-बड़े जो आ, मतलब मेट्रो सिटीज़ हैं वहाँ पर इस तरीके के होलसेलर बैठे हुए हैं, अपने वेयर हाउस लेके बैठे हुए हैं, हमें प्रोडक्ट मिल जाएंगे हमारे डोर स्टेप पे, फिर हम उसको आगे रीसेल कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे वे हैं जिससे आप बहुत अच्छे product research कर सकते हो। यूनिक प्रोडक्ट अब आपको फाइंड फाइंड आउट करना है कि कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए सूटेबल है। पहले मैं आपको यही बोलूँगा कि पहले प्रोडक्ट की टेस्टिंग कर लो, इनसे डील करो, उसके बाद प्रोडक्ट की टेस्टिंग करो। प्रोडक्ट अगर सही है, सेल होना स्टार्ट होता है तो आप ऑर्डर कर दो। अब यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा वीडियोस दिख जाएंगी, बहुत सारे प्रोडक्ट दिख जाएंगे, ये एक्सप्लोर करो। अभी तक आप देखते होगे इन वीडियोस को आप एज ए एंटरटेन करने के लिए अपने आप को देखते होगे, बट अब यहाँ बिजनेस करने के लिए देखो। अगर दोस्तों आप इस प्रोसेस को फॉलो करोगे तो बहुत चीप और टाइम सेविंग प्रोसेस है, जिसमें आपको रियल प्रोडक्ट दिख जाते हैं और आपको पता चल जाता है कि प्रोडक्ट एक्चुअल में कैसा है, क्या प्राइस है उसका, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो ये लोग मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए product research करके दे रहे हैं, तो आप इनको देख सकते हो। क्योंकि मैं भी आज की डेट में यही प्रोसेस फॉलो करता हूँ और जो प्रोडक्ट मुझे अच्छे लगते हैं तो मैं डायरेक्ट सप्लायर से बात करता हूँ, उससे डील करता हूँ और प्रोडक्ट की इमेजेस मंगाता हूँ, रियल इमेजेस मंगाता हूँ प्रोडक्ट की रियल टाइम में। और आप इनको व्हाट्सएप कॉल भी करके प्रोडक्ट देख सकते हो। बहुत सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। आप डील, मैंने आपको क्या बोला, आप जितना अच्छा कम्युनिकेट कर लोगे, जितनी अच्छी डील कर लोगे, आप उतना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हो, उतने कम कॉस्ट में प्रोडक्ट ले सकते हो और उस पर अपना प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। तो आप देखोगे जो प्रोडक्ट आपको अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे बहुत महंगे देखने को मिलेंगे, वो यहाँ पर इनके थ्रू आपको बहुत सस्ते मिल जाएंगे। तो उनको ही हमें रीसेल करना है, चाहे हम अपने ecommerce स्टोर पे सेल करते हैं या फिर अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे सेल करते हैं, मेन है रीसेल करना। तो ecommerce का जो चैलेंज है उसमें ये मैंने आपको नया प्रोसेस बताया। तो दोस्तों अगर ये प्रोसेस आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि ये एक यूनिक चीज़ आज तक किसी ने नहीं बताई होगी आपको product research करने की और प्रोडक्ट को एक्चुअल में मंगाने का प्रोसेस जो है, ये बहुत अच्छा प्रोसेस है, आप इसको फॉलो कर सकते हो।